नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्त आज आप सभी के लिए जो औशद ही लाया हूँ ये बेहद ही स्वादिष्ट और स्वास्त की दिरिष्टी से बहुत ही लाफकारी औशद ही है जहां अंजीर के बारे में हम बात कर रहे हैं दुनिया भर में खाया और स्वास्थे लाफ के कारण दुनिया भर में मशहूर है ऐसा माना जाता है कि अंजीर का पोधा दुनिया का सबसे पहले मानो द्वारा उगाया जाने वाला प्लांट है अंजीर में धेर सारे विटामिन्स, मिनरल्स, एंटियोक्सिडेंट और दूसरे योगी होते हैं जिनके कारण इन्हें गजब के और शध्य गुण मिले हैं और इन गुणों के कारण आयरुवेदिक डॉक्टर और हर्बल एक्सपर्स अंजीर का उपयोग शरीर की कई बिमारि तो देर मत कीजिए और फ्रेश अंजीर को तोड़ कर खाईए और अगर प्लांट नहीं है तो आप बाजार से ड्राइफ फिग खरीद करके भी खा सकते हैं जैसा कि हमने आपको अभी बताया कि इस फ्रूट के धेर सारे स्वास्थे लाव यानि कि हेल्थ बेनिफिट्स हैं इसके साथ ही आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इन्हीं बेनिफिट्स के कारण फिग का इस्तेमाल, डाइबिटीज यानि कि मधुमेह, हाई बलड प्रेशर, कबज, बवासीर यानि कि पाइल्स, नपुन सकता, दमा यानि कि अस्थमा, ब्रॉंकाइटिस, हाई कोलेस्ट्र विक बोन्स, यानि कि कमजोर हड्डियों के इलाज में, विकनेस, एनिमिया और कैंसर जैसी प्रोब्लेम्स से बचाव और इलाज के लिए किया जा सकता है, इनके अलावा, इनके कुछ कमाल के ब्यूटी बेनिफिट्स भी होते हैं, जैसे ये त्वचा और बालों को सेहत मन रखने में मदद करती है, ये सारे फायदे हम जो अभी आगे आपको बताने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम फिग में पाए जाने वाले पोशक ततों के बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी दे देते हैं, अंजीर के फायदे उसमें पाए जाने वाले पोशक ततों के का कोलेस्ट्रोल टाइब का फ्रूड है इसमें फैट की मात्रा कम और प्रोटीन की मात्रा नॉर्मल होती है इन पोशक तत्वों के अलावा इनमें विटामिन्स, मिनरल्स, एंटियोक्सिडेंट्स और फाइबर की अच्छे मात्रा पाई जाती है फिग में बी कॉंप्लेक्स, व विटामिन ए, ए और के की प्रचूर मात्रा पाई जाती है बी विटामिन्स, कार्बोहाइट्रेट्स, प्रोटीन और फैट्स के मेटाबलिज्म में सहायक होते हैं जबकि एंटियोक्सिडेंट्स, विटामिन्स, डाइबिटेज, कॉलेस्ट्रोल, संक्रमर जैसी प्रोब्ल जाते हैं, पोटेशियम आपके दिल की गती बनाने के साथ ब्लर प्रेशर को कंट्रोल करता है, कौपर आपके लाल रखत कनिकाओं के निर्मार के लिए जरूरी होता है, इसलिए अब आईए हम जानते हैं कि इसके गुण और फायदे क्या हैं आपके स्वास्ते के लिए, ज जोग अक्सर नमक अधिक खाते हैं, इसलिए उनमें सोडियम की अधिकता और पोटेशियम की कमी हो जाती है, जिससे उच्चरक तचाप की प्रोब्लेम पैदा होती है, अंजीर में सोडियम ना के बराबर होता है, लेकिन पोटेशियम भरपूर मात्रा में, पोटेशियम ब रिसर्च ने ये पाया है कि फीग में पेक्टिंग नाम का एक साल्यूबल फाइबर पाया जाता है जो कि बलड में कोलेस्ट्रोल को बड़े ही असरदार तरीके से कम करने में सक्षम होता है ये फाइबर आपके द्वारा कोलेस्ट्रोल के अवशोशन को रोकता है जिससे आप के बलड में कोलेस्ट्रोल की कमी हो जाती है जो की एक बढ़िया बात है हम इस फ्रूट को कोलेस्ट्रोल कम करने की एक नेचुरल दवा भी कह सकते हैं इसलिए यह जरूरी है कि अगर आपको अपने कोलेस्ट्रोल लेवल्स नॉर्मल रखने हैं तो आपको रोजाना अंजीर खाने की जरूरत होगी डाइबिटीज को रखे यह कंट्रोल में अगर आपको मधुमेह की शिकायत है और आप अपना बलड शुगर लेवल कंट्रोल में रखना चाहते हैं तो आप यह जान लीजिए कि अपको डाइबिटीज मैनेजमेंट के लिए अंजीर खाने की सलाह द देते हैं इसलिए यह उनके लिए उपयोगी हैं जो कि हर रोज इंसुलीन के इंजेक्शन लेते हैं अंजीर में पाया जाने वाला पोटेशियम आपके भोजन के बाद बौडी में शुगर के अवशोषन को नियंतरित करता है जिससे आपका शुगर लेवल कंट्रोल में र लगता है इसलिए हम कह सकते हैं हाइन की ये डाइबिटीज के रोगयों के लिए एक अच्छा फूरूट है बौन्स को ये सिहत मंद बनाता है और श्ट्रॉंग बनाता है आप सब को ये तो पता ही होगा कि कैल्शियम मिनरल हमारी हड्डियों के लिए कितना जरूरी होता है लेकिन एक और मिनरल है जो परोग शरूप से आपकी बौन्स को स्वस्त बनाता है जिहां पोटेशियम केल्सियम को शरीर में बनाए रखने के लिए जरूरी होता है इसकी कमी के कारण केल्सियम पेशाब के साथ शरीर से बाहर चला जाता है केल्सियम की जरूरत बौन्स के घनत्व और मजबूती बढ़ाने के लिए होती है फिग में ये दोनों मिनरल्स अच्छी मात्रा में होते हैं इसलिए इस फ्रूट के सेवन से आपकी बूंस हेल्दी और स्ट्रोंग बनती हैं साथ ही ये बुढ़ापे में होने वाली प्रोब्लेम्स जैसे हड्डियों का कमज प्रोब्लेम्स को दूर करने में मददगार होता है दिल को भी स्वस्थ रखता है और मजबूत बनाता है अंजीर ड्राइफ फ्रूट में फेनोल ओमेगा-3 और ओमेगा-6 fatty acid पाये जाते हैं जो कि दिल की बिमारियों को दूर रखने में लाबदायक होते हैं साथ ही इंटि potassium और magnesium blood pressure कम करके high blood pressure से दिल को होने वाले नुकसान से बचाते हैं इतना ही नहीं फीग में मौझूद anti-inflammatory और दूसरे गून arteritis में प्लेक्यू बनने से रोक कर atherosclerosis की problem से बचाते हैं ये सब फायदे मिलकर आपके दिल को स्वस्थ और मजबूत रखने में सहायक होते हैं वजन घटाने में अंजीर का प्रियोग आप जानते हैं कि अंजीर low calorie और high fiber fruit है इसलिए इसे आप खाकर दूसरी चीजें कम ख सकते हैं जिसके फल स्वरूप weight loss होता है लेकिन इन्हें ज्यादा नहीं खाना चाहिए यदि आप अपना weight बढ़ाने के बारे में सोच रहे हैं तो आप दिन में दो बार कुछ अंजीर के पीसेज दूद के साथ लें इससे आपका वजन जल्दी बढ़ जाएगा वजन को बढ़ाने और घटाने दोनों के लिए अंजीर का प्रयोग किया जाता है आईए जानते हैं कैसे वजन को ये घटाता भी है और बढ़ाता भी है बस प्रयोग का अंतर आता है आप जानते है कि अंजीर जो है वो लो कैलोरी और हाई फाइवर फूड है इसलिए इसे आप खा कर दूसरी चीजें कम खाते हैं जो कि आपका वेट बढ़ा सकती हैं जिसके फल स्वरूप वेट लोस होता है लेकिन इन्हें ज्यादा नहीं खाना चाहिए यदि आप अपना वेट बढ़ाना चाहते हैं तो आप दिन में दो बार कुछ अंजीर के पीसेज दूद के साथ लें इससे आपका वजन जल्दी बढ़ेगा अगर आप अपनी आईज की पावर बढ़ाना चाहते हैं तो आपको रोज सुबह उठकर कुछ फिग्स खाने चाहिए फिग्स में पाया जाने वाल एंटियोक्सिडेंट और विटामिन ए आपके आँखों के रोशनी को बढ़ाते हैं साथ ही बुढ़ापे में होने वाली कमजोर दृष्टी को दूर रखने में मदद करते हैं वैसे तो अंजीर के फायदे बहुत से हैं लेकिन एक फायदा ऐसा है जो कि आपकी कब्ज और बवासीर की समस्या दूर करने में मदद कर सकता है इसका कारण ये है कि फीग में अच्छे लकसेटिव गुन पाये जाते हैं जिनसे आपकी कब्ज की समस्या दूर होती है आप जानते हैं कि बवासीर अक्सर कब्ज के कारण ही होता है और ये भी सही है कि पाइल्स के कारण ही constipation की समस्या होती है अंजीर का फाइबर आपके मल को नर्म बनाता है जिससे आपको उसे त्यागने में मुश्किल नहीं होती है और इसलिए ये पाइल्स के रोग्यों के लिए विशेश रूप से फायदे मंद होती है अंजीर के कुछ एक पीसेज को शहद के साथ रोजान के रखने और सुबह उठकर खा लेने चाहिए इसी प्रकार सुबह डुबो के रखे हुए पिसेज को शाम को खाना है इससे आपकी समस्या जल्दी दूर होने लगेगी पेट साफ रहने से आपको दूसरी स्टोमक प्रोब्लेम जैसे अपच बदहजमी पेट में गैस पेट दर्द इत्यादी से भी छुटकारा मिलता है इसलिए हम ये कह सकते हैं कि अंजीर एक स्टोमक फ्रेंडली फ्रूट है पीट की सफाई होने के कारण कैंसर करने वाले पदार्थ या तो बोडी के बाहर निकल जाते हैं या फिर इंटियोक्षिडेंट के प्रभाव से खून की कमी का भी घरेलू इलाज है अंजीर यादि आपके शरीर में खून की कमी यानि की एनीमिया है तो रोजाना फिक खाने से आपकी प्रोब्लेम दूर हो सकती है इस फ्रूट में आईरन और फोलेट की मातरा अधिक होती है इसलिए ये उनके लिए फायदे मंद है जि 200 मिली लिटर दूध के साथ बॉयल करके पीने से आपका ब्लड साफ होता है तथा उसमें व्रिध ही होती है विटामिन्स और मिनरल्स से भरपूर अंजीर को रोजाना रात को दूध में भिंगो के रखें और सुबह उठकर पी लें ये नुस्खा आपके श्टीमिना और प दमजोरी दूर होगी और आप अपने दामपत्य जिवन का भरपूर सुख ले सकेंगे एस्ट्रोजन हार्मोन आदमी तथा और तों दोनों के शरीर में पया जाता है जब हमारी बोड़ी सही तरीके से कार्य कर रही होती है तब ये हार्मोन बिल्कुल सही मातरा में निर्मि बोड़ी में अधिक हो जाती है और लेडिस का वजन बढ़ना मूड स्विंग्स मेनोपाउज में प्रोब्लेम होना जैसे दिक्कतों का सामना करना पड़ता है कभी कभी तो महिलाओं में स्तनपान और गरभाशे का कैंसर तक हो जाता है फिग में ऐसे गुण पाये जाते है जो एस्ट्रोजिन की इस बढ़ी हुई मातरा को कम करते हैं और आपको हिल्थ प्रोब्लेम से बचाते हैं अनार, प्याज, निम्बू, संतरा, अवोकाडो, ब्रोंकली एस्ट्रोजिन को कम करने के गुण पाये जाते हैं अंजीर के पत्तों में कुछ विशेष केमिकल्स प मुझूद मूसिलेस आपके गले को स्मूथ करके गले के दर्द से रहत दिलाते हैं ये फ्रूट कुकुर्खासी में भी अराम दिलाता है जैसा कि आप जानते हैं कि इस फ्रूट में कई कमाल के विटामिन्स, मिनरल्स, एंटियोक्सिडेंट्स और दूसरे योगिक पाये ज आपको मजबूत घने, लंबे और शाइनिंग बाल पाने में मदद करते हैं आईए हम कुछ एक फायदे बता रहे हैं जो कि आपके फेस यानि की स्कीन और बालों के लिए होगा फिग में पाये जाने वाले विटामिन्स और मिनरल्स स्कीन को सेहत मंदर रखने में मदद करत हैं तथा नई स्कीन की वृद्धि को भी प्रमोट करते हैं फिग को पीश कर स्कीन पर लगाने से फोड़े फुनसी पिमपल्स जिन्ट्स इत्यादी प्रोब्लेम दूर होते हैं कारण यह है कि इस फ्रूट में कमाल के एंटी इंफ्लमेंटरी गुण पाये जाते हैं जो इ पिमपल्स इत्यादी नहीं होते हैं साथ ही आपकी स्कीन अंदर से स्वस्त और चमकदार बनती है दही में फीक का पेश्ट मिला लीजिए इस पेश्ट को अपने चेहरे पर लगा कर थोड़ी देर मसाज कीजिए कुछ देर बाद यानि कि कुछ एक मिन्टों तक इसे अपन अपनी स्कीन को साफ करने के लिए फेशियल स्क्रब भी बना सकते हैं इसे बनाने के लिए दो टेबल स्पून फिक पेश्ट में दो टेबल स्पून संतरे या फिर निम्बू का रस मिलाए एक टेबल स्पून स्वगर और थोड़ा सा ओलिब ओய या बादाम ओयल या कोपोन प्री, काली और डेड लेयर हटा कर नीची की हेल्दी और साफ लेयर को उजागर कर देगा। प्रूटे में तीन बार करने पर आपकी स्कीन टोन और फेर हो जाएगी। साथ ही त्वचा में निखार भी आएगा। इस फ्रूट में कुद्रती मॉस्चराइजिंग गुण होते हैं। इसलिए इसे खाने पर आपकी स्कीन चमकदार बन जाती है। अंजीर से बालों को होने वाले फायदे के बारे में बात करें तो इस फ्रूट की इंटियोक्सिडेंट विटामिन सी और ई आपके बालों को जड़ने यानि के हेर लोस से बचाते हैं। साथ ही इन्हें साइनिंग और हेल्दी बनाए रखते हैं। विटामिन्स और दूसरी मिनरल्स जैसे के मेगनीज इत्यादी आपके सर में खून के दोरे को अच्छा करके आपके बालों को बढ़ने की गती को बढ़ाते हैं। इस फ्रूट में पाये जाने वाला केलसियम आपके बालों को मजबूती देता है। इस ओयल को आप अपने कंडिशनर के साथ मिला करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके बाल सफेद होने की प्रोब्लेम के कारण आप चिंतित हैं। तो आपको ये जानकर खुशी होगी कि फीग में पाये जाने वाले एंजाइम्स आपके बालों के कलर को बनाए रखते हैं। तथा उन्हें और समय सफेद होने से रोकते हैं। अगर आपका गला खराब हो गया है तो हनी के साथ इस फ्रूट का सेवन कीजिए आपको आराम मिलेगा। अगर आपको माता निकल गई हैं यानि कि चीकेन पोक्स हो गया है तो शुरुवात में इस फ्रूट का इस्तेमाल करने पर ये बिमारी आगे नहीं बढ़ पाती है, रुख जाती है। पथरी होने के स्थिती में छे पीसेज को एक कप पानी के साथ कुछ देर उबाल कर पिएं आपको आराम मिलेगा। अंजीर के ताजे पत्ते चबाने पर मुँग की बदभू गायब हो जाती है। टॉंसिल्स की सूजन से परेशान होने की स्थिती में आप कुछ फिक्स को पानी के साथ बॉयल करके इनकी पेश्ट को अपने गले के बाहर सूजन वाली जगह पर लगाने से आपको दर्द और सूजन से आराम मिलता है। इस पोधे की पत्तियों का पेश्ट कोड की बीमारी में लाफ दायक होता है। इसकीन पर मस्य होने पर अंजीर के कोमल तने का जूस निकालने और उसे प्रोब्लेम वाली जगह पर दिन में तीन बार लगाएं। कुछ फिक्स को पानी में उबालका रोज पीने से कुरेजा प्रोब्लेम में लाफ मिलता है। कुछ अंजीर के पिसेज और कुछ खिश्मीश रोजाना दूद के साथ खाने पर आपकी मेमोरी बढ़ती है। मलेरिया की स्थिती में कुछ पिसेज अंजीर के सिरके में चार घंटे डुबो के रखो और बाद में दिन में दो बार इन्हें खाने से मलेरिया की प्रोब्लेम दूर हो जाती है। फ्रेश फ्रूट को स्किन पर लगाने से दाने पिमपल्स की प्रोब्लेम दूर हो जाती है। अगर आपके बच्चे के पेट में कीड़े हो गए हैं तो कुछ फीग के पीसे रात को पानी में डुबो के रखी और सुबह इनका सेवन कीजिए आपको दो से तीन दिनों में राहत मिल जाएगी। ये कान के दर्द में फायदे मंद होता है तथा अंजीर को खाने से लीवर भी श्ट्रोंग बनता है। पन लगेगा लोड ब्लर शूगर जैसे कुछ एक नुक्षान आपको हो सकते हैं। उसमें कुछ न कुछ बुरी भी होती है। चाहें वो अमरित ही क्यों न हो इसलिए हर रूज थोड़ा थोड़ा खाईए और अपना जीवन स्वस्थ बनाईए। बहुत ज्यादा मातरा में इसका प्रियोग ना किजिए। अब जानते हैं कि अंजीर को कैसे खाना चाहिए। अंजीर को आप फ्रेश खा सकते हैं और ड्राइ रूप में भी खा सकते हैं। हालांकि फ्रेश खाना सेहत के लिए ज्यादा फायदे मंद होता है। आप इन्हें अपने सलाद, केक, जैम, आइसक्रीम, शेक इत्यादी में डाल करके इसका स्वास्थ वर्धक गुनों का फायदा उठा सकते हैं। तो देखा दोस्तों आप सभी ने ये जो अंजीर था आ आप अगर सही इस्तेमाल करते हैं तो हमने जो भी अभी प्रोब्लेम्स बताईं कि दूर करता है अंजीर, इन सारी प्रोब्लेम्स से आप दूर हो सकते हैं, बच सकते हैं अंजीर के सेवन से बस इसका सदू पयोग करें, यानि कि समुचित मातरा में प्रयोग करें, अत्या प्रदी ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों